जय श्री कृष्णा। आइए सुनते हैं तुलसी विवाह की यह कहानी। ऐसा माना जाता है कि भगवान विष्णु आषाढ़ शुक्ल पक्ष की एकादशी को जब सोते हैं तो वे चार महीने पश्चात कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को उठते हैं। इस दौरान सभी मंगल कार्य टाले जाते हैं। इस काल को चातुर्मास कहा जाता है। देवोत्थान को हिंदू धर्म में एक विशेष स्थान प्राप्त है। अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से यह व्रत त्योहार हर साल नवंबर माह में पड़ता है। भगवान विष्णु अर्थात देव के जागने या फिर उत्थान होने के कारण इस दिन को देवोत्थान एकादशी भी कहा जाता है। तो वहीं कुछ लोग इसे हरि प्रबोधनी एकादशी भी पुकारते हैं। हिंदू कैलेंडर के अनुसार तुलसी विवाह या देव उठनी एकादशी कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को मनाया जाता है। आइए जानते हैं तुलसी विवाह की यह कहानी। देव उठनी एकादशी के दिन तुलसी विवाह किया जाता है। एक मान्यता के अनुसार तुलसी के वरण करने के कारण भगवान विष्णु को शालिग्राम रूप धारण करना पड़ा। इसीलिए शालिग्राम के रूप में ही भगवान विष्णु का विवाह तुलसी से कराया गया। तुलसी नारायण की प्रिय हैं और उनके जागने के बाद तुलसी ही अर्पित की जाती है। इसे तुलसी विवाह एकादशी के नाम से पुकारते हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान श्री विष्णु की पत्नी लक्ष्मी ने उनसे कहा कि आप दिन रात जागते रहते हैं और जब सोते हैं तो लाखों करोड़ों वर्षों तक सो जाते हैं, जिससे आप समस्त चराचर का नाश कर डालते हैं। इसीलिए आप नियम से प्रतिवर्ष शयन निद्रा लिया करें। इससे मुझे और समस्त देवों को विश्राम करने का थोड़ा समय मिल जाएगा। लक्ष्मी जी की बात सुन भगवान विष्णु मुस्कुराए और उन्हें सही ठहराते हुए कहा कि आप सभी को मेरे जागने से काफ़ी कष्ट होता है और आप सभी मेरी वजह से विश्राम और अवकाश भी नहीं ले पाते। इसीलिए आपके कहने पर आज से मैं हर साल वर्षा ऋतु के मौसम में यानी चार माह शयन किया करूँगा, जिससे आपको और समस्त देवगणों को भी अवकाश मिल जाएगा। भगवान विष्णु ने कहा कि मेरी यह निद्रा मेरे भक्तों के लिए मंगलकारी होगी और प्रलय काल में यह निद्रा महानिद्रा कहलाएगी। हिंदू धर्म की मान्यता के अनुसार शंखासुर नामक भयंकर राक्षस का वध करने के बाद भगवान विष्णु आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को क्षीर सागर में शेषनाग की छाया में शयन किए थे। इसके बाद देवोत्थान के दिन ही भगवान विष्णु अपने चार महीने के शयन काल के बाद जागे थे। ऐसे में देवशयनी पर जब नारायण चार महीनों के लिए विश्राम पर जाते हैं तो सभी मांगलिक कार्य जैसे विवाह, गृह प्रवेश, जनेऊ धारण, मुंडन आदि टाल दिए जाते हैं और देवउठनी एकादशी के बाद ही मंगल कार्य संपन्न होते हैं। देवउठनी एकादशी के दिन सबसे पहले सुबह सवेरे उठकर स्नान करें और नए या स्वच्छ वस्त्र धारण करें। गन्ने का एक मंडप तैयार करें और इसके मध्य में एक चौक बनाएं। इस चौक के बीच में भगवान विष्णु का चित्र बनाएं या फिर भगवान विष्णु की मूर्ति या तस्वीर रखें। इसी के साथ भगवान विष्णु के चरणों की आकृति बनाएं और इसे ढक दें। भगवान विष्णु को गन्ना, सिंघाड़ा, फल, मिठाई आदि समर्पित करें। रात के समय घी का एक दीपक पूजा स्थल पर जलाएं और एक घर के बाहर जलाकर रख दें। सुबह होने पर भोर में भगवान विष्णु के चरणों को स्पर्श कर उन्हें जगाएं और विधिवत पूजा करें। भगवान विष्णु को उठाने के लिए शंख और घंटी बजाएं।